स्वागत है आप सभी का लेटेस्ट रेक्शन मिक्स के एक और नए वीडियो में तो दोस्तों जैसे कि हम सबको पता है कि हमारे डेस में इंफरस्ट्रक्ट्टर का काम तो बहुत ही टेजी से चल रहा है और पिछले कुछ सालों से हमारे यहां के रोड्स और कनेक्टिविटी भी बहुत ही अच्छी होटी जा रही है और आगे भी यह सिल्सिला चलता रहेगा तो उसी पर एक रिपोट आई है कि हमारे यहां के रोड्स इंफरस्ट्रक्टर कैसा है और वो वल्क के कंपेर में वो कहां स्टेंड करता है तो देखते है अच का मिक्स रियक्शन मुझे याद है जब मैं छोटा हुआ करता था तो हम बस में बैठ कर घुमने जाया करते थे लेकिन मुझे याद है मुझे कभी भी घुमने जाने की उतनी आदा खुशी नहीं होती थी बल्कि वो सिंगल लेन पर खतरनाक तरीके से ओवर टेक करती भी बस इसके अंदर बनकी जो मुझे दिख रहाता है वो थे बहुत ही जादा चोड़ है नाक की सीध में चलते हुए है जो की बहुत ही जादा स्मूथ है यह बतलाब सिर्फ मैं नहीं देखा है या किसी और ने भी नुटिस कि वर्ड एकनोमिक फोरॉम वो और इसे जिसका मानना यह है कि इंड अगर हम वर्ड एकनोमिक फोरॉम के सिर्फ इस चार्ट को देखे तो रोड कॉलिटी के मामले में 2012 में जहां हमारादेश 86th रैंक पर आता था वही आज की रेट में इंडिया 48th रैंक पर आता है यानि कि हम अल्मोस 40 रैंक उपर आता है अब देखने वाली बात ही है कि अगर हम सिर्फ 2019 के बात करें तो इंडिया 4.5. पॉंट्स लेकर आया है जैसा मैं यह अभी बताया है और आप नेसे कुछ लोग बोल सकते हैं कि इटली में भुछी ज्यादा पुराना इंफरसुक्ट्र्रक्टर। जिसकी वहाँ में बड़े रोड्स नहीं बन शकते है और यह बात समझनी चीए कि इटली आज से सिफ आठ साल पहले रैंक के मामले में इंडिया से काफी जादा उपर था जैसे कि 2014 की बात करें तो इंडिया 76 पोजिशन पर दा उस टाइम और इटली उस टाइम पर 57 पर था इसका मतलब वो हमसे बहुत ही जादा आगे अरे इटली को तो छोड़ो अगर मैं उस देश की बात करूं जिसको पीछे चोड़कर वावाई लूटते हैं यानि कि पाकिस्तान तो 2012 का डेटा बताता है कि पाकिस्तान के रोड तक भी इंडिया से अच्छे थे और पाकिस्तान अब 73rd पोजिशन पर आओ इंडिया 86 पोजिशन अब ये रैंकिंग वाला खेल तो हम डीटेल्स में समझ चुके हैं और अब हमें ये समझने की ज़रत है कि आकिर क्यों इंडिया के रोड की कंडिशन इतनी तेरी से सुदर रही है कैसे इस रैंके बढ़ने के पीछे पीछे रोड और हाइवेसी करेक्टिविटी का बहुत बड़ा रोल है और कैसे इन सभी अच्छी चीज़ों को एक्जीक्यूट करने के पीछे नेतिन गटकरीजी का बहुत बड़ा हाथ है लेकिन हम ये भी समझेगे कि रोड कॉलिटी रैंक बहुत होने के बावजूद भी हमारे के इसाब से जाएं तो रोड कॉलिटी एक कॉंपोनेंट है जो हर देश की ग्लोबल कंपेटिवनेस को दिखाता है जैसे उस देश की हेल्थ केर इंफ्रास्रक्चर रेल रोड्स या बहुत सारी ऐसी ही चीज़े और वर्ल्ड एकनॉमिक फोर्म इन सभी कॉंपोनेंट्स को को एकटा करके एक रिपोर्ट त्यार करते हैं जिसमें हर एक देश को ओरॉल रैंक दी जाती है कि वह पर्टिकुलर देश बागी देशों के कमपैजर में कहां स्टेंड करता है और अगर हम स्पेसिफिकली यह समझने कोचिश करें कि वह रोड कॉलिटी का पता कैसे लगात इससे यह क्लारिफाय नहीं होता है कि वह पर्टिकुलर कॉंकों से पॉइंट होते हैं जिनको कच्छी इटरेशन में लिया जाता है वाइल मेकिंग दिस लिस्ट राइट क्योंकि यह तो उपीनियन बेस्ट और हमें इसीने डिया कि हम इंडियन रोड से जुड़े हुए उ नेशनल हाइवेस जो पूरे देश के सभी स्टेट्स को आपस में करेक्ट करते हैं स्टेट हाइवेस जो पर्टिकुलर स्टेट्स और डिस्टिक्स को और में सिटीज को आपस में करेक्ट करते हैं डिस्टिक रोड जो स्टेट के स्मॉल टाउंस और तहसीलों को आपस में क करते हैं और urban roads जो cities and urban areas में बनाई जाती हैं इंडिया में road infrastructure को develop करने का और उसको maintain करने का गाम सरकार का होता है अब यह काम state government भी करती है और central government भी करती है 2011 की जनगर्णा के अनुसार इंडिया की 70% population rural areas में रहती थी और तब तक टोटल इंडियन roads में rural roads का contribution 58.46 ही था लेकिन 2021 में 64.61% इंडियन population rural areas में रहती है और आज की rate में टोटल इंडियन roads में 72.94% सिर्फ rural roads ही आती है तो इन आकड़ों से समझ में आता है कि पिछले 10 सालों के अंदर इंडिया में रूरल रोट की connectivity इंक्रीज हुई है बाओ जो दिस बात के कि हमारी पॉब्लेशन के लिए यह 2000 में देश के पूल प्राइम मिनिस्टर अटक भी आजी बाचपाई जी ने प्रधान मंत्री ग्राम चड़क योजना को लांच किया था यह Central Government द्वारा funded scheme थी जिसका में और 82% को टच कर लिया और इसका कारण है नितिम गटकरीजी नितिम गटकरीजी 2014 से लेकर आस्तर देश के लॉंग ने सर्विंग, रोट ट्रांसपोर्ट अंड है और इसका कारण है इंडियन रोट के इंफ्रास्ट्रक्चर को बेटर करने के लिए उनके efforts गटकरीजीरे ला बिल्डप को कम करने के लिए और ट्रांसपोर्ट सिस्टम को मॉडर्न करने के लिए काफी सारे काम करें है जैसे ही 2014 में नितिन गटकरीजी एज़ अपोईट हुए उन्होंने अपने डिपार्टमेंट के अंडर काफी सारे इनिशेटिव लिए उनके बनाए नए सिस्टम म कोई सार नहीं था जिन प्रोटेक्ट्स को टर्मिनेट या री आसाइन नहीं किया गया था उनको एडिशनल अटेंशन और फंटिंग्स देकर सुपोर्ट किया गया नेतिन गटकरीजी के अंदर सिर्व रूरल एज़े इस वी अट्पैंड नहीं किया बलकि नैशनल हाइव जो चाइना से भी बहुत चाहता है टोटल नेटवर्क साइज के मामले में जहां चाइना थर्ड रैंक पर आता है वहीं इंडिया यूएस के बाद सेकिंड नंबर पर आता है और अगर रोड देंसिटी की बात करें तो इंडिया का रोड नेटवर्क चाइना का पैज़र में जार गुना जादा देंस है इसका मतलब यह है कि जहां 100 km में चाइना के अंदर 54 km लंबी सड़क है वहीं इंडिया के अंदर 194 km लंबा रोड नेटवर्क सिर्फ चाइना ही नहीं रोड देंसिटी के हिसाब से देखे तो इंडिया फ्रांस जर्मनी यूके यूएस इटलियो चापान जैसे डेवलब देशों से भी आगे है जानी कि जैसे मैंने अभी बताया 100 km के अंदर जादा रोड इंडिया ने डेवलब करें है अब यह तो रही वह बात कि इंडिया में कितनी तेजी से रोड का निर्मान हो रहा है लेकिन रोड की कॉलिटी का क्या अगर नेशन अगर अब ही तक आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज कर सब्सक्राइब करते हैं अब ही आप में सिर्फ तेरा परसेंट लोग की ऐसे हैं जो इस चानल करते हैं लेकिन हमें एक चीज और देखने को मिलती है जो बढ़ रही है जो की है रोड एक्सिदेंट्स एड एक्चुली रोड एक्सिदेंट्स एक बहुत बड़ा रीजन कंसीडर किया जा सकता है जिसकी वैसे इंडिया अभी तक 47 कंट्री से पीछे हैं ट्रांस्पोर्ट रिसर्च विंग की एक रिपोर्ट के अनुसार 2019 के अंदर इंडिया में 4,80,000 रोड एक्सिदेंट्स प पूरी दुनिया में रोड एक्सिदेंट्स के कारण जान गवाने वाले लोगों में 10% सिफ इंडिया जी होते हैं और इंडिया के बाद 2 नमबर पर चाइना और 3 नमबर पर यूस आता है और अगर हम ट्रांस्पोर्ट रिसर्च विंग की इस रिपोर्ट को डीटेल में दूसरा में बड़ा कारण है जैसे कि हमेट बैंना प्राइशन लगाना या रेट ना वालेशन करना लेकिन ये जो ओवर स्पीडिंग और ट्राफिक रूल वालेशन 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 वाले अपने पर बहुत जादा वास्त है और इसके लिए डेकेटिव लगी लेकिन ए कि अनुसार 2014 में पॉट होल्स और हम्स की मज़े से 11,400 लोगों ने अपनी जान गवा थी लेकिन ऐसा नहीं है किसी यह सिर्फ 2014 में ही हो रहा था आज की रेट में भी हम देखें तो कितने ही लोग अपनी जान गवा देते हैं इन पॉट होल्स की वाज़े से इन रोड्स पर ब्यूटमिन, ब्रेक्स या स्टोन का कोई भी काम नहीं किया गया था हां यूएस में हमसे जादा कच्छी सटके हैं लेकिन वहाँ पॉपुलेशन टेंसिटी बहुत ही जादा काम है और वहाँ पर ऐसी सटके उन जगवाँ पर जादा है जहां पर लोग इनको को जादा यूज नहीं करते हैं दूसरा कारण है बिटुमिन रोड्स इंडिया में रोड्स बनाने के लिए बिटुमिन यानि की डामबर का सबसे जादा इस्तमाल किया जाता है वही डेवलेब्ट नेशन से इसको कंपैर करें तो मोस्त कंट्रीज के अंदर कंक्रीट रोड से जादा आती है लेकिन ये कोस्ट इनकी डूरेबिलिटी से जिस्टिफाय हो जाती है जांक्रीट रोड की सर्विस लाइफ 40 एर्स तक हो सकती है वहीं बिटुमिन रोड्स दस साल भी बड़ी मिश्किल से चल पाते हैं और इंडिया में तो कई जगा पर ये इससे भी कम च जाता है तो उसको कई सालों तक ठीक नहीं कहा जाता है जिसके कारण महां पर बड़े बड़े पॉट हो जाते हैं क्यूंकि रिपेर और मेंटेनस के लिए आने वाला पैसा करफ्शन के चलता है आदे ही रह जाता है और आदे ही रोड्स तक वह पहुँच पाता है हर सरकार इन पॉट हो की जिम्मेदार बैड वेधर कंडिशन को बताती है लेकिन एक्सपर्ट का मानना यह है कि बूर ड्रेनिज सिस्टम के कारण गुर्ड क्वालिटी डामबर रोड भी सिर्फ पांच साल तक ही टिक पाते हैं अकसर यह देखने में आता है कि रोड्स के काम की खरा करते हैं और इसलिए यह देखने को मिलता है कि कुछ राज्यों के तो गाउं तक के रोड यू बहुत अच्छे बने होते हैं लेकिन कुछ शेरों के रोड्स तक भी पॉट्वल से बने होते हैं लेकिन आप डेफिनेटली अपने रोड्स के बारे में कमेंट सेक्शन में लि कर लिए और वैसे भी प्रॉस्परेस देशों से इतना उपर आ जाना एवन दो इंडिया बहुत ज्यादा ओवर पॉब्लिटी डेश है एक अपने आप में ही कुछ कब्री की बात है बिहार का एक बहुत दूर दरास का गाउं है तब भी महा के सड़क जो है आप देख लीजिए बाके नेशनल हाईवे मैं तो बताएं कि एक हजार किलोमेटर दूर मेरा गाउं है और मैं सुबह चलता हूँ और शाम को घर पहुंच आता हूँ तो आप सोचिए कि इससे अच्छी बात और क्या होगी तो दोस्तों यह थी हमारी आज की वीडियो बहुत ही अच्छी वीडियो बना है इस पाई ने बड़ी ही इंफॉर्मेटिव थी और जहां टक रोड की कंडिशन की बाट रही देखिए हमारे हमारा रोड नेट्वर्क दुनिया का सबसे दूसरा बड़ा नेट्वर्क है तो उसकी मेंटेनेंस और उसको बनाने के लिए भी पैसे इतने पैसे की जरूर्ष होती है तो ऐसा तो नहीं कि हम डो टीन साल में ही सबको अपग्रेड कर देगे या ठीक कर देंगे या नया रोड इंफार्स्रक्चर जैसे जैसे हमारी इकोनोमी बड़ेगी वैसे वैसे रोड भी अच्छे होते जाएंगे और उनकी क्वालिटीज में भी सुदा रहेंगे और ये करप्शन की वज़े से कई जगों पे तो बड़े-बड़े कड़े होते हैं और उसे की वज़े से एक्षिदेंस होते हैं मैं अच्छे दस साल पहले जब इंडिया आठा था तो मुझे बिल्कुल भी ट्रावल करना अच्छा नहीं लगता था वहां मैं सूरत गुजरात से हूँ तो उतना पसंद नहीं था गाडियों में गूमना क्यूंकि रोड भी उतने अच्छे नहीं थे तो लेकिन जब अब जा अच्छे में खटम नहीं होगा टब तक रोड की क्वालिटी नहीं अच्छी हो सकती क्योंकि वह बीच में कंट्रेक्टर्स और सरकारी जो सुपरवाइजर्स या अठिकारी है वो भी पैसे खा जाते है तो उतना पैसा रोड के इंफरस्ट्रक्टर में नहीं लगता लेकिन मुझे लगता है कि अभी सेंट्रल गवर्मेंट की जो स्कीम्स है उस वो कॉलिटी और जो स्टेट की कॉलिटी है उसमें जहां टक मुझे लगता है वो डिफरेंस होगा क्योंकि सेंट्रल गवर्मेंट में पहले से कई ज्यादा करॉप्शन कम हो गया है तो आपके क्या विचाहे वो हमें कॉमेंट सेक्षिन में लिखके जरू बटा अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक करना मत पूलिए और चैनल पे नहीं ह